छत्तीसगढ़ जिला बालोद के अंतर्गत ग्राम पंचायत मोंगरी में एक नंबर के जो आंगनबाड़ी केंद्र है वो पिछले डेढ़ साल से जर्जर स्थिति में है, जिसके कारण एक नंबर के और तीन नंबर के आंगनबाड़ी केंद्र के जो बच्चे हैं वो एक ही साथ पढ़ते हैं, तो जो गतिविधि होती है उसमें भी दिक्कतें आती है। और साथ में जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनको एक नंबर के जो बच्चे हैं उनको तीन नंबर के आंगनबाड़ी केंद्र में आने में भी दिक्कत होता है, जिसके कारण काफी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। इस समस्या के लिए कई बार ग्राम पंचायत के ओर से और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के ओर से प्रयास भी किया गया है।
मेरा भवन डेढ़ साल हो गए जर्जर है और एक वर्ष हो गया कि मैं आंगनबाड़ी केंद्र क्रमांक तीन में लगा रही हूँ, संयुक्त लगा रहे हैं दोनों केंद्र। बच्चे लोग उधर से एक किलोमीटर दूर चलकर आना पड़ता है। ये दिक्कत हो रही है कि बच्चों को एक किलोमीटर उतना दूर से चलकर इधर आना पड़ता है और समय में गर्भवती, शिशुवती इन लोग को भी आने में दिक्कत हो रही है। एक किलोमीटर चलकर आना उनके लिए भी बहुत दूर हो जाता है। और साथ में रेडी टू ईट तो हम लोग देते ही हैं, उन लोगों को रेडी टू ईट ले जाने के लिए आते हैं, पर वही बच्चों को जैसे मिलना चाहिए सुविधा, वो सुविधा नहीं मिल पा रही है हम लोगों को। ये दिक्कत हो रही कि भवन जर्जर होने के कारण उसको जल्दी से बनाए तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि एक किलोमीटर छोटे बच्चे, तीन साल के बच्चे को आने के लिए दिक्कत होती है। उधर से चार पांच बच्चे मेरे नहीं आ पाते हैं, इसी कारण कि वो तीन वर्ष हुए रहते हैं और आने के लिए एक किलोमीटर चलकर आना भी बहुत दूर है। ये सब परेशानी हम लोगों को आ रही है। केंद्र क्रमांक तीन में लगा रहे हैं, उसमें सुविधा है, पर ये नहीं कि अपना भवन, स्वयं का भवन और अलग होता है, उसमें बच्चे अपने हिसाब से खेलते हैं। इसमें दोनों बच्चे का हो जाते हैं तो चालीस बच्चों के लिए जगह भी पर्याप्त नहीं हो पाते हैं।
जर्जर है, इसके लिए हमने महिला बाल विकास में भी आवेदन दिए हैं, जनपद में भी दिए हैं, विधायक के पास भी दिए हैं और सभी लोग हमें अनुशासन दिए हैं कि काम हो जाएगा नहीं क्या आगे और और कोशिश करेंगे आवेदन और और देंगे कि हम विधायक के पास भी और जाएंगे, जनदर्शन में भी जाएंगे।
आवेदन वगैरह कहीं।
हरी हरी घास, लाल लाल हरा नीला पीला।
तो मेरा आप लोगों से निवेदन है कि जिस दिन सरपंच बताएगी कि कब जाना है, एक दिन आप लोगों को चलना चाहिए। कम से कम पाँच हो रहा है वो आंगनबाड़ी भवन जर्जर है उसके लिए है, है ना। और इसी के लिए हम लोगों को एक दिन फिर अधिकारी के पास जाना है और अधिकारी से बात करना है और ये आवेदन देना है, तो सब लोगों का साइन होना जरूरी है, ठीक है। समस्या को लेकर एक वीडियो बनाया गया। वीडियो बनाने के बाद ग्रामीणों के साथ बैठक हुई और आवेदन भी तैयार किया गया और ये तय हुआ कि हम जिला कलेक्टर को आवेदन देने जाएंगे, लेकिन ग्राम पंचायत सरपंच के द्वारा रुचि नहीं दिखाने के कारण आवेदन देने जिला कलेक्टर के पास नहीं जा पाए। इस समस्या के समाधान के लिए जिला कलेक्टर कुलदीप शर्मा जी का नंबर है zero double seven four four nine double two three triple nine. इस नंबर पर फोन कर सकते हैं। इस वीडियो को अधिक से अधिक लोग देखें, लाइक करें, कमेंट करें। मैं Bhan Sahu, छत्तीसगढ़, बालोद जिला से।